हलो फ्रेंड्स वेलकम टो आई चैनल मल्टी रोज लाइफ दोस्तों आज हम आपको बताएंगे रात में सोते वक्त दूद पीने के फायदे और किन बातों का ध्यान रखना हमारे लिए ज़रूरी है साथियों हम इस चैनल में आपके लिए आयुरवेदिक और घरेलू उपायल लेकर आते हैं और हम जो भी जानकारियां और नुस्खे आपको बताते हैं वे पूरी रिजर्च और एक्सपर्ट्स की राय से होते हैं ताकि आप हमेशा स्वास्त और खुशहार रहें यदि आप चाते हैं कि हेल्ट से रिलेटिड जानकारियां आप तक पहुँशती रहें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सभी नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहें दोस्तो दूद कितना पिया जाए और कब पिया जाए कितना लाव होगा कितना पिये तो कब हानी होगी इन बातों को लेकर इनसान के मन में हमेशा शंका रहती है अधिकतर लोग जो रात को दूद का सेवन करते हैं उनके मन में ये शंका होती है कि रात को दूद पीना नहीं छोड़ते लेकिन हम में से बहुत से लोगों को यह नहीं पता होता कि किस समय दूद्ध के क्या फायदे होते हैं और इसी लिए इन बातों को लेकर हर आम इनसान कन्फ्यूजन में होता है अधिकतर रात को दूद्ध का सेवन करते हैं उनके मन में के कन्फ्यूजन रहता मिता है कि रात को दूद् पीना फायदे बंद होगा या नुकसान दे। आज हम इस वीडियो में आपका यही कनफियूजन दूर करेंगे और आपको बताईँगे कि रात को दूद पीना आपको फायदा कैसे पहुचाएगा। दोस्तो सबसे पहरे तो ये जान ले कि रात को दूद बिल्कुल सोते वक्त ना पिये सोने से कम से कम एक से दो घंटे पहले ही दूद का सेवन करे और दूद में मिठास के लिए चीनी ना डाले मिठा दूद कफ कारक होता है चीनी मिलाकर पीने से कैलशियम नस्ट हो जाता है इसमें प्राकतिक मिठास होती है अगर मीठे की जरूरत हो तो शहद या मुनक्का या मिस्री डाले दोस्तो आयरवेद के मताबिक भी नीन शरीर को कफ दोश से प्रभावित होती है दूद अपने भारी पर मिठास और ठंडे मिजास के कारण कफ परवती को बढ़ाकर नीन लाने में दिक्कत दे सकता है इसलिए दूद रात को पीना सबसे अच्छा माना जाता है क्योंकि इस से शरीर की ठकान मिठती है और नीन अच्छी आती है लेकिन तब जब दूद को बीना चीने के पिया जाए दोस्तो बहुत ठंडे या गरम दूद के बचाए आपको हमेशा गुनगुना दूद ही पीना चाहिए लेकिन दोस्तो इस बात कभी खास तोर पर ध्यान रखे कि खाना खाने के त्वंत बाद भी दूद नहीं पेना चाहिए सोने से पहले दूद पीने के मामले में जरूरी शर्त ये है कि शाम का भोजन कि ये लगबग 2-3 घंटे हो चुके हो तब ही दूद पिया जाए ताकि अमाशिय खाली हो चुका हो दोस्तों क्योंकि इसे पीने के बाद सो जाने से कोई पधार पेट में नहीं जाता इसलिए दूद आसानी से पज़ जाता है और अपने पूरे गुण शरीर को देता है दोस्तों शेहद और दूद दोनों संब्रून आहार माने जाते हैं वैसे तो दूद पीने वा शेहद खाने दोनों के ही कैई लाव होते हैं लेकिन दूद और शेहद दोनों को साथ लिया जाए तो इसके गुन दोगने हो जाते है शेहद अपने एंटि बैक्टिरिया तो उसके और भी फायदे लेने के लिए आप उसमें शेहद भी डाल सकते हैं। लेकिन किन बातों का खया रखना भी जरूरी है। एसी ही जानकारी आपके लिए आगे बिलाते रहेंगे। बड़ मैं बड़ दो एंग पल。 कर दोanka मैं पल,